हेलो एव्रिवन वेल्कम टू सक्सित्वित्रा एकैडमी 20 मई 2021 के दैनिक जागरण के राष्टे संस्क्रण को आज के इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे आज नियूस पेपर लेट आया है इसलिए आपको ये वीडियो लेट मिल रहा है तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं अरब सागर में जिंद्गियां बचाने की जंग लड़ रही है नौसेना जो चक्रती तुफान आया है तोक्ते उसकी वज़ा से जो समुत्र में जिंद्गिया फस गए थी यानि कि ONGC के बार्ज पी 305 पर सवार 49 लोग अभी भी लापता हैं जबकि 26 के 100 मिल चुके हैं उस बचाने की जंग लड़ रही है अरब सागर में डूबे ONGC के बार्ज 305 पर सवार 261 लोगों में से 186 को अब तक बचाया जा चुका है 26 के 100 मिले हैं 49 अभी भी लापता हैं उमीद इसलिए जिंदा है क्योंकि बार्ज के डूबने से पहले सभी ने लाइफ जैकेट पहन ल कुए हीरा के निकट लंगर डाले खड़ा बजरा पी 305 सोंबार सुबह ही तेज हवाओं के कारण रहरों के साथ बहने लगा था इस बजरे पर 261 लोग सवार थे बजरे में मोटर नहीं होने के होने से कुरू सदस्य इसे नियंत्रित नहीं कर सके कुरू सदस्यों का कहना थ था कि सोंबार सुबह बजरा किसी चटान से टकराया और उसकी तल में छेद हो गया था इस बजरे पर सवार लोगों ने बताया कि वे लाइफ जैकेट पहन लिये उन्होंने पहन लिया है सोंबार साम जब बजरा डूबने लगा तब उस पर सवार लोगों के पास पानी में कूदने के सवा कोई और चारा नहीं बचा नौसेना एवं कोश्ट गार्ट की टीमें ऐसे ही कई कई घंटे से तैर रहे लोगों को बचाने में काम्याब रही है बुद्धवार सुबार नौसेना का जंगी जहाज आई एन एच कोच्ची करीब सवा सो लोगों को लेकर मुंब सरकार ने नई गाइडलाइन जारी की है इसमें कहा गया ही कि कोरोना संक्रमित व्यक्ति के ठीक होने इसके तीन महीने बाद ही वैक्सीन दी जाएगी इस्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी वैक्सीन पूरी तरह से सुरक्षित बताई गई है हाला कि गर्वती महिलाओं के टीका करण पर अभी कोई फैसला नहीं लिया गया है इस संबंध में राष्टिय तकनीक सलाकार समू के साथ विचार विमर्स किया जा रहा है सरकार ने नेशनल एक्सपर्ट ग्रूप आफ वैक्सीन एडिनिस्ट्रेशन फॉर कोविड की सिफारिस के बाद यह गाइडलाइन जारी की है एक्सपर्ट ग्रूप ने वैक्सीन पर नई सोध रिपोर्ट और वैसिक वैग्यानिक साक्षों के आधार पर सिफारिस की है इसके मताबिक कुरोना से संक्रमित हो चुके लोग, लोगों पर वैक्सीन का प्रभाव तीन महीने के बाद देखा गया है। केंद्री स्वास्त मंत्राले ने इस सम्मंद में सभी राज्यों और केंद्सासित प्रदेशों को पत्र लिखकर वैक्सीनेशन से जुड़े अधिकारियों को इन सिफारिसों पर ध्यान देने वो प्रभावी क्रियान्वेन के लिए जरूरी कदम उठाने का निर्देश दिया है नेक्स्ट न्यूस पर आते हैं अब न्यूस दिल्ली की है जिसमें अर्विन केजरिवाल ने तीसरी लहर से बच्चों को बचाने के लिए टास्क फोर्स गठित करने का फैसला किया है क्रोणा की संभावित तीसरी लहर से बच्चों को बचाने के लिए दिल्ली सरकार वि और उसकी उपलब्दता को लेकर प्रात्मिक्ता के आधार पर कार्य किया जाएगा इसके लिए भी अधिकारियों की एक समीती बनेगी दिल्ली में लगाये जा रहे सभी ऑक्सीजन के प्लांट को समय से पूर पूरा कर लिया जाएगा और भंडारन की व्यवस्ता भी सुनिश इसमें अधिकारियों के साथ बैठक में इस बात पर विचार किया गया कि तीसरी लहर के दौरान दिल्ली में अधिक्तम कितने केस आने की आसंका है और उसके लिए कितने बैठ की आउशकता पड़ेगी अधिकारियों ने अनुमानित आकलन के अनुसार बताया है कि तीसरी आ-ई-अधिकारियों के निर्थत्र único में किया जाएगा इसके अलावा अलग-अलग छेतनों के विशेशक्य भी सामिल होंगे यह टास्क फोर्स बच्चों के उपर क्रोना का क्या असर होगा उस पर प्रभाव को कैसे कम किया जा सकेगा और बच्चों को इससे कैसे बचाया जा सकेगा आधिर पहली ओपर गौर करेगी और उचित निर्णे लेगी टेक्स निउस है कि वाटसब को नीजता नीती वापस लेने का निर्देश सरकार वाटसब की नीजता नीती यानि की प्राइवेसी पॉलिसी से खुस नहीं है मंगलवार को electronics एवं सूचना प्रोग की मंत्राले ने वाटसब को अपनी नीजता नीती वापस लेने का निर्देश दिया है सरकार ने वाटसब को इस निर्देश का जवाब देने के लिए 7 दिनों का समय दिया है और WhatsApp का जवाब संतोस्प्रद नहीं होने पर कानून के दाइरे में जरूरी कारवाई की जाएगी मंत्राले के मुताविक WhatsApp ने पूर में कहा था कि नीश्टा नीती लागू करने की 15 मई की सीमा को टाल दिया गया है लेकिन मंत्राले का कहना है कि इससे लोगों की नीश्टा डाटा की सुरक्षा जैसे मसलों का समधान नहीं होता वहीं WhatsApp से कहा गया है कि काफी लोगों ने हमारी सेवा की नई सरतों को स्विकार कर लिया है और जिनोंने स्विकार नहीं किया है उनकी WhatsApp सेवा को 15 माई के बाद भी बंद नहीं किया गया है IT मंत्राले ने WhatsApp से कहा है कि जिस तरीके से उसने अपनी निज्टा नीती में बदला लाया है वह गलत है इसके तहट लोगों की पसंद, उनकी डाटा, सुरक्षा और उनकी निज्टा का ख्याल नहीं रखा गया है Next News अब भारत की आवाज बनेगा DD International वैस्विक मंचों पर भारत के नजरिये को मेजूद आवाज देने के लिए प्रसार भारती ने दूरदर्सन इंटरनेशनल चैनल लॉंच करने की दिसा में पहला कदम बढ़ा दिया है मजूदा वैस्विक भूर आजनीतिक और आर्थिक कूर्णीति की विवस्था में भारत के दरश्टिकों को इस्थापित करने के मकसद से इस चैनल की कारियोजना बनाई जा रही है स्वभाविक रूप से प्रस्तावित डीडी इंटरनेशनल चैनल का एक मुख्य मकसद सामाजिक विश्यों पर देश के बारे में वैस्विक मीडिया के एकांकी नजरिये का जोड़दार जवाब देते हुए भारत की सही तस्वीर पेस करना है प्रसार भारती बोर्ड ने हरी जंडी मिलने के बाद दूरदर्सन के डीडी इंटरनेशनल को सुरूप देने के लिए कंसल्टेंट न्यूक्त करने की प्रक्रिया सुरू कर दी है बोर्ड ने कंसल्टेंट नियुक्त करने के लिए वैस्विक निविदा आमंत्रित की है और 28 मई तक टेलिवीजन ब्राटकास्टिंग छेतर की सलाकार समिती से आवेधन मांगे हैं अमेरिका के CNN News Channel और BBC की तरच पर दुरदर्सन के International Channel की जरूरतें लंबे अर्थे से महसूस की जा रही थी और बीते कुछ सालों में इस प्रस्ताओं को लेकर सुबगाहट भी हुई थी पिछले दिनों में भारत जहां वैस्विक मंच पर मजबूत होकर उबरा है वही कई बार अंतराश्टिय मीडिया की ओर से पक्षपाद भी महसूस किया जा रहा है प्रसार भारती ने कंसल्टेंट निविदा से ही स्पश्ट कर दिया है कि भारत के ग्लोबल सामरिक उद्देशों की खातिर डीडे इंटरनेशनल की अंतराश्टिय मेडिया में मौजूदगी को स्थापित करना ही करना होगा ताकि अंतराश्टिय इस तर पर भारत की आवा जिएस्टी चोरी को रोकने के लिए सरकार की सकती लगतार बढ़ रही है अब ईवे बिल से जुड़े समानों की आवाजाही की रियल टाइम जानकारे जिएस्टी अधिकारी रख पा रहे हैं ईवे बिल को फास्टेक और रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन से जोड़ दिया गया है इससे सामान ले जाने वाले वाहनों पर निगरानी रखी जा रही है इससे जिएस्टी चोरी पर लगाम लगाना आसान हो गया है जानकारों के मुताबिक ईवे बिल जनरेट करने के दौरान सामान ले जाने वाले वाहन की पूरी जानकारी देनी होती ह इवे बिल सिस्टम को GST अधिकारियों के पास मौजूद मॉबाइल एप से जोड़ दिया गया है ऐसे में वहनों के नंबर के नंबर को डाल कर GST अधिकारी उस एप की मदद से आसानी से या जान सकेंगे कि वह वहन अभी कहां पर है और अपने गंतावितक पहुशने में उसे कितना समय लगेगा फास्टेक से जुड़े होने के कारण या वह वहन कितने टोल प्लाजा को पार कर चुका है इसकी जानकारी रियल टाइम पर मिल रही है जेश्टी अधिकारी अब यहा आसानी से पता लगा लेंगे कि बिना ईवे बिल के माल ढोने वाली कितनी गाड़ियां टोल प्लाजा से गुजरी है इस से गैर कानूनी तरीके से माल की अंतराजी इस तर पर होने वाली धुलाई पर रोक लग सकेगी नेक्ट निउस है आरबियाई के फैसलों पर जल्द अमल करें बैंक भारती रिजर्बैंक ने बैंकों से उसकी हालिया घोश्राओं पर तेजी से अमल करने को कहा है आरबियाई के गवर्णर डॉक्टर सक्तिकान दास ने बुद्धवार को सरकारी बैंकों के एमडी और सीईओ के साथ बैठक की इसमें बैठक को इस पश्ट कहा गया कि आरबियाई ने पिछले दिनों जो घोश्राओं की हैं और बैंकों को उनकी बैलेंस शीट में जिस तरह की मजबूती लाने को कहा गया है उन पर वो ततकाल अमल सुरू करें वैसे इस बैठक में दास ने माना कि कुरोना संकट से पैदा हुई चुनोतियों से निपटने और लोगों वा कमपनियों को वित्ये मदद मोहिया कराने में सभी बैंक महतपूर भूमिका निभ पायती कर्ज सुविधा उपलब्द कराने समेत MSME याने सूख शुनलगू एवं मजबूले उद्योग छेत्र को आसानी से कर्ज मुहिया कराने कर्ज पुनर गठन और KYC को तर्ग संगत बनाने जैसी घुष्णाय सामिल थी बैठक में RBI के डिप्टी गवर्नर M.K. जैन, M राजेश्वर, राओ, माइकल, देवरत, पात्रा और टीवी रवी संकर भी उपस्तित थे नेक्स्ट न्यूज एडिटोरियल पेज से होगी और पहला आर्टिकल है कि दूरगामी नतीजों वाला टकराओ और ये आर्टिकल लिखा है Observer Research Foundation में रलनीतिक अध्यन कारिकरम के निदेशक हर्स भी पंत द्वारा देगे आर्टिकल में वही इसराइल और फिलिस्तीन की लडाई के बारे में बताया गया है और इससे related एक मेरे द्वारा वीडियो भी बनाया गया है जिसका link आपको description box में भी मिल जाएगा या फिर आप current topic के section में जाकर उसे देख सकते हैं उसमें इसराइल और फिलिस्तीन का टकराव कब से हो रहा है क्या कारण है इसके दूरगामी प्रभाव क्या है इससे किस तरीके से बचा जा सकता है इसमें विस्व समधाई की क्या भूमिका है भारत की क्या भूमिका है इसमें ये सभी detail आपको उस वीडियो में दी गई है पश्चिम एसिया में इसराइली सुरक्षा बलो और गाजा पट्टी से जड़े जमाए फलिस्तीनी आतंकी संग्टन हमास के बीच जारी संगर्स में इसके बावजूत कोई कमी आती नहीं दिख रही है कि दुनिया भर की ताकतें उसे रोकने की ज़रूरते जता रही है जमीनी हालात यही बया कर रहे हैं कि टकराव जल्द नहीं थमेगा दोनों तरफ से हमले जारी हैं जहां हमास इसराइल में रॉकेट हमले कर रहा है वहीं इसराइली सेना गाजा में हमास के ठिकानों को निसाना बना रही है इन हमलों में दोनों और से लोग मारे गए हैं अभी तक 200 से अधिक लोग फिलिस्तीन में और करीब 10 इसराइल में मारे जा चुके हैं चुकि हिंसा जारी हुए दो सप्ता हो गए हैं इसलिए अंतराश्टी समधाए भी उसे रोकने के लिए सक्री हो गया है लेकिन यह कहना क life roku के बारे में लिखा जाएगा वैसे वैसे विश्व जन्मत इसराइल के खिलाफ होता जाएगा जाहिर है कि इसराइल को गाझा में अपने लक्ष जल्द पूरे करने होंगे भले इसराइल के पास अंतराश्टिय समर्थन की कमी ना हो लेकिन वह लंबे समय तक नहीं रह सक इसका फाइदा भारत को मिल रहा है इसका भारत इसराइल के साथ अरब देसों के साथ अपने हितों को साथ पाया है जैसे भारत की इसराइल को लेकर हिचक तूटी है उसी तरह अरब देस भी अब इसराइल से अपने संबंद सुधारने में लगे हुए है इसका भी फाइदा भारत को मिल रहा है इसी को ध्यान में रखते हुए भारत ने इसराइल और फिलिस्तीन के साथ अपने संबंधों में संतुलन लाने की कोशिस की है भारत ने हमास के रॉकेट हमलों का विरोध कर दुनिया को यही बताया है कि वह आतंकवात का कभी समर्थन नहीं करेगा इसके स पातंकवात के खिलाफ है और पश्चिम एसिया में सांती और इस्थिर्था कायम रखने को लेकर है नेक्स्ट निउज है कि नदियों में सरव डालने का पाप और यह आर्टिकल लिखा है परमार्थ निकेतन रिसी केस के परमाध्यक्ष स्वामी चिदानंद सरस्वती द्व और ना अंत है या अविनाशी अजे और निरंतर है पारत पर करोना का कहर वजरपात की तरह बरसा है करोना से ये जो मौते हो रही है वे महज एक आंकला नहीं बलकि किसी की पूरी दुनिया है कुछ स्थानों में गंगा और अन्य नदियों में बहते सव उनके तटो पर रे परिजनों के सव को नदियों में बहा रहे हैं और उनके तटो पर रेत में समाधी दे रहे हैं या पार्थिव सरीर का अपमान है इससे अन्य स्वास्त समस्याएं भी उत्पन हो सकती है प्रश्ण यह भी है कि जिनके कोई सगे संबंदी नहीं है उनकी कुरुना से अस्पता विदाई पूरे विधी विधान से की जाए इसमें पार्थिव सरीर की मर्यादा बनी रहे और धार्मिक यह सांस्कृति परंपरा के साथ इच्छाओं की पूर्ती हो सके लेकिन जिस तरीके से कुरोना अपने पैर पसार रहा है और इसमें डर होता है कि लोगों के पास सव जलाने के को जलाने से रोका जाता है इस समय ऐसे निर्देश है कि आपको सव घर भी नहीं ले जाने हैं आप सीधे समसान पर ले जा सकते हैं मतलब कई ऐसे नियम लगाए गए हैं तो उसमें कुछ लोग जिनके पास या तो पैसे नहीं है लकड़ी बढ़ती हुई लकड़ मा गंगा भारत में पाँच राजियों से होकर बहती है और कई गाओं के लोग गंगा जल का उपयोग पेजल सिचाई एवन सनान आधी के लिए करते हैं भारती अर्थवयस्था का मिलुदंड और भारती अध्यात्म का सार भी मा गंगा है गंगोत्री में गंगा सागर तक गंगा के तट पर अनेक तीर्थ हैं पचास करोन से अधिक लोगों की आजीविका केवल गंगा के जल पर निर्भर है और पच्चिस करोन लोग तो पून रूप से गंगा जल पर आश्रित हैं गंगा आश्था ही नहीं आजीविका और केवल जल का ही नहीं बलकि जीवन का अभी शुरोत है हमारे लिए गंगा एक नदी की तरह नहीं बलकि एक जागरत सुरूप है नदियों के तटों और कैचमेट एरिया में सवों को दफनाना या सवों को प्रभावित करना एक नई समस्या को जन्म देने जैसा है नेक्स आर्टिकल है गिनावनी राजनीती प्रधान मंत्री नरेंदर मौदी और उनकी सरकार के सांसा देश को बदनाम करने के मकसद से तयार की गई टूल किट किसके दिमाग की उपज है इसका रहस से गहराता जा रहा है भाशपा का आरोप है कि राजनीती के गंदे भद्द चेहरे को उजागर करने वाली इस टूल किट को कॉंग्रेस ने तयार किया है लेकिन कॉंग्रेसी नेता की माने तो यह उनके खिलाफ साजी से उनके हिसाब से इसके पीछे खुद भाशपा का हात है पता नहीं सच क्या है लेकिन यह संदे ना केवल कायम है बलकि बढ़ता जा रहा है कि हो ना हो इसके पीछे कॉंग्रेस के किसी नेता का हाथ हो, इस संदे का आधा टूल किट के जरिये जिन तौर तरीकों और तेवरों के साथ मोधी सरकार पर हमला करने और उसके पीछे उसे लांचित करने की सलाह दी गई है, वे कई कॉंग्रेसी नेताओं की टूल्किट के पीछे अपना हाथ होने से इंकार करने के साथ भाजपा नेताओं के खिलाफ दिल्ली पुलिस में एक सिकायत दर्ज करा दी है लेकिन जब तक सच सामने नहीं आता तब तक कॉंग्रेस के लिए खुद को टूल्किट से अलग रखना खासा मुस्किल होगा नेक्ट निउस है कि इसराइल हवाई हमले में बड़ा घर धस्त छे मरे बुद्दवार की सुबह गाजा पट्टी पर इसराइल के हवाई हमलों में कम से कम छे लोग मारे गए हवाई हमले में एक बड़ा रियाशी घर उड़ा दिया गया इसराइल की सेना ने कहा कि उसे खान यूनुस और राफा में आतंकियों के ठिकानों को निसाना बनाया और बावन विमानों ने 25 मिनट में 40 ठिकानों के पर बंबारी की है चीन ने अब नेपाल के दौलखा जिले में जमीन पर कबजा किया चीन अपने पडोसी देश की संप्रभुता पर चोट करते हुए उसकी जमीन पर कबजा करने का कोई मौका नहीं छोड़ता ताजा मामला नेपाल का है अच्छे समंदों के बावजूद चीन ने नेपाल के सीमा वरती जिले दौलखा की सीमा पर लगे पिलर गायब कर बड़े हिस्से पर कबजा कर लिया है इससे पहले भी चीन ने नेपाल के कई अन्य सीमावरती इलाकों में ऐसी हरकत कर चुका है और नेपाल की धर्ती पर इस्थाई निर्मान और सड़क बना चुका है। निर्धारन दोनों पक्षों की रजा मंदी से 1960 में हुआ था। इसके बाद दोनों देसों के बीच 1961 से सीमा समझोता हुआ और सीमा पर पिलर लगा दिये गए। इस समझोते के बाद दोनों देसों के सीमावरती इलाकों में कई बदला हुए लेकिन सीमा रेखा नहीं बदली बात के वर्सों में दोनों देशों की सीमा पर 76 पर्मानेंट पिलर भी खड़े कर दिये गए लेकिन अब चीन यथा इस्तिती को बदलने का प्रयास कर रहा है तो ये आज का याने 20 मई 2021 का धैनिक जागरानून का राश्टी संस् आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजेगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद